So hi guys, welcome to Techno Kailash. Guys आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आप एक यूट्यूबर हैं और अपने मोबाइल फ़ोन से मोबाइल की स्क्रीन को रिकॉर्ड करके कोई ट्यूटोरियल वीडियोस बनाते हैं और उसे एक प्रोफेशनल लुक नहीं दे पाते हैं या फिर एचडी क्वालिटी की वीडियो रिकॉर्ड नहीं कर पाते हैं, तो आज के इस वीडियो में मैं आपको इसका एक प्रॉपर सॉल्यूशन देने वाला हूं और साथ ही साथ आपको एक एप्लीकेशन के बारे में बताने वाला हूं जिससे आपको स्क्रीन रिकॉर्ड करना है, एचडी क्वालिटी की आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर पाएंगे और साथ ही साथ काइनमास्टर में आप उसे प्रोफेशनल तरीके से कैसे एडिट करेंगे, इन सारी चीज़ों के बारे में हम डिटेल में स्टेप बाय स्टेप जानेंगे। तो इसके बारे में जानने के लिए बने रहे इस वीडियो पे अंत तक और साथ ही साथ अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके घंटी वाला बटन दबा ले, क्योंकि हमारे चैनल पे ऐसे ही यूट्यूब टिप्स एंड ट्रिक्स से रिलेटेड वीडियोस देखने को मिलती रहती है। तो चलिए दोस्तों, देर न करते हुए फटाफट से ले चलते हैं हम आपको अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन पे। सो गाइस, सबसे पहले हम बात करेंगे कि आपको स्क्रीन रिकॉर्ड कैसे करना है। तो इसके लिए सिंपली आपको जाना है प्ले स्टोर में और सर्च बार में आपको सर्च करना है X recorder. देख सकते हैं यहाँ पे एक screen recorder and video recorder नाम का एक एप्लीकेशन देखने को मिलेगा जिसकी 4.6 की रेटिंग है और मेरे ख्याल से प्ले स्टोर पे इससे बेहतर कोई एप्लीकेशन नहीं है। तो सिंपली आपको इस एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर लेना है और इंस्टॉल करने के बाद सिंपली आपको इसे ओपन करना है। दोस्तों जैसे ही आप इसको ओपन करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं सबसे पहले वीडियो का आइकन दिया हुआ है और कॉर्नर पे यहाँ पे आपको एक सेटिंग का आइकन देखने को मिलेगा। तो दोस्तों जैसे ही आप सेटिंग वाले आइकन पे क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। सबसे पहले नंबर पे आपको देखने को मिलेगा माइक्रोफोन, इस पे आपको क्लिक करना है और क्लिक करके यहाँ पे आपको mute, microphone, internal audio and internal and microphone का ऑप्शन दिया हुआ है। तो आपको सिंपली माइक्रोफोन सेलेक्ट करना है और सेलेक्ट करने के बाद बैक आना है। बैक आने के बाद उसके नीचे आपको मिलेगा वीडियो सेटिंग का ऑप्शन, तो सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद रिजोल्यूशन में आपको एक हज़ार अस्सी पी, क्वालिटी में आपको ऑटो रखना है और एफ पी एस में आपको सिक्सटी एफ पी एस रखना है और अगर आप इसके आप प्रीमियम लिए हैं तो आपको वन ट्वेंटी एफ पी एस पे इसको रखना है। हालांकि मेरे पास कोई प्रीमियम नहीं है इसलिए मैं इसको सिक्सटी एफ पी एस पे यूज़ करता हूँ। इसके बाद सिंपली आपको सही वाले बटन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे ओरिएंटेशन का ऑप्शन दिया हुआ है, इस पर क्लिक करके आप इसके ओरिएंटेशन को चेंज कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपकी जो वीडियो है वो लैंडस्केप मोड में रिकॉर्ड हो तो आप लैंडस्केप कर सकते हैं या फिर पोर्ट्रेट कर सकते हैं या फिर ऑटो कर सकते हैं, यानी कि आपका फ़ोन जैसे जिस तरह से रोटेट होगा उस तरह से ये आपकी वीडियो को रिकॉर्ड करेगा। तो यहाँ पे आप अपने हिसाब से इसको सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद आपको कोई भी सेटिंग नहीं करना है, सीधे स्क्रॉल करके नीचे आना है और यहाँ पे रिकॉर्डिंग मोड का ऑप्शन दिया हुआ है, इसे आप नॉर्मल मोड कर देंगे। और यहाँ पे काउंटडाउन बिफोर स्टार्ट का ऑप्शन दिया हुआ है, तो इसे आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से सेट कर सकते हैं। मान लीजिए आप अगर स्क्रीन रिकॉर्ड के पहले एक दो सेकंड का पोज लेना चाहते हैं तो वो ले सकते हैं। जो काउंटडाउन शुरू होता है आपके रिकॉर्डिंग के पहले वो लगाना है तो लगा सकते हैं, या फिर इसको ऑफ रखेंगे। मैं तो इसको ऑफ रखता हूँ। इसके नीचे आपको popup window after taking screenshot मिलेगा, इसको आपको ऑन रखना है। और hide floating bell during recording, यानी कि रिकॉर्डिंग के दौरान ये जो बेल है, यानी कि ये जो दिख रहा है, अगर आप रिकॉर्डिंग करेंगे तो क्या आप चाहते हैं ये शो हो तो इसे अनटिक करेंगे, अगर आप चाहते हैं ये हाइड रहे तो इसे आप टिक कर देंगे।
इसके बाद आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है और कोई सेटिंग यहाँ पे नहीं करनी है, सिंपली आपको बैक आ जाना है। तो दोस्तों ये हो गया हमारे Screen Recorder का पूरा सेटिंग। अगर आपने अपना Screen Recorder सेट कर लिया है और कोई स्क्रीन रिकॉर्ड कर लिया है तो उसे काइनमास्टर में कैसे एडिट करेंगे अब इसके बारे में जानेंगे। तो दोस्तों काइनमास्टर में आने के बाद सिंपली आपको क्रिएट न्यू पे क्लिक करना है और यहाँ से आपको सिक्सटीन इज टू नाइन का रेशियो सेलेक्ट करना है। इसके बाद सिंपली आपको नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक करना है। नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक करने के बाद सबसे पहले तो आपको जाना है इमेजेस वाले सेक्शन में और यहाँ से आपको एक बैकग्राउंड इमेज सेलेक्ट कर लेना है। हालांकि यहाँ पे लाइट ग्रे कलर का एक बैकग्राउंड है जो कि मुझे काफ़ी पसंद है, इसे मैं ज़्यादा प्रेफर करता हूँ, इसलिए मैं इसे यहाँ पे बैकग्राउंड की तरफ लगाता हूँ। आप बैकग्राउंड के टाइमिंग को उतना ज़्यादा रखें जितना ज़्यादा आपका स्क्रीन रिकॉर्डिंग का टाइम हो। मान लीजिए मेरा जो Screen Recorder है वो दो मिनट बावन सेकंड का है, इसलिए मैं यहाँ तक रखता हूँ। इसके बाद आपको सिंपली सही वाले बटन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आना है आपको लेयर वाले ऑप्शन में और लेयर वाले ऑप्शन में क्लिक करने के बाद जाना है मीडिया फाइल में और यहाँ से आपको अपने रिकॉर्डेड स्क्रीन को इंसर्ट करना है। मान लीजिए यहाँ पे मैंने अपने रिकॉर्डेड स्क्रीन को इंसर्ट कर लिया है जो कि लैंडस्केप मोड में है। तो अगर आपकी वीडियो लैंडस्केप में है तो आपको ये तरीका आजमाना है और, और अगर आपकी वीडियो पोर्ट्रेट मोड में है तो उसके लिए मैं एक दूसरा तरीका बताऊंगा। अगर लैंडस्केप में है तो आपको सिंपली इसको जूम करके बड़ा करना है और बड़ा करने के बाद यहाँ पे आपको एक क्रॉप का आइकन देखने को मिलेगा, इस पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद जो भी अनवांटेड पार्ट है इस वीडियो के उसको आपको क्रॉप कर लेना है। क्रॉप करने के बाद सही वाले बटन पे क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद फिर इसको स्क्रॉल करके दूसरे साइड में लेना है और यहाँ पे जो भी अनवांटेड पार्ट है उसे आपको यहाँ से क्रॉप कर लेना है। क्रॉप करने के बाद आपको इस वीडियो को अपने फ्रेम में फिट करना है। दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे आप अपने हिसाब से इसको फ्रेम में फिट कर सकते हैं, जो कि काफ़ी बेहतरीन लुक देता है आपकी वीडियो को। इसके बाद सिंपली आपको यहाँ से सही वाले बटन पे क्लिक करना है। इसके बाद आपका जो वीडियो है वो इस तरह से देखने को मिल जाएगा। तो कभी भी स्क्रीन रिकॉर्डिंग से जब आप वीडियो एडिट करते हैं तो सबसे पहले तो आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग को क्रॉप करना है और क्रॉप करने के बाद इसको आपको एक बार एक्सपोर्ट कर लेना है। एक्सपोर्ट करने के बाद इस वीडियो को आपको दोबारा से एडिट करना है। जो भी एरो वगैरह लगाना है इसमें आप वो दूसरे स्टेप में लगाएंगे। अब मान लीजिए अगर आपको अपने वीडियो में कोई एरो वगैरह यूज करना है तो इसके लिए आपको सिंपली जाना है लेयर वाले ऑप्शन में और यहाँ पे आपको स्टिकर का ऑप्शन देखने को मिलेगा। सिंपली आपको स्टिकर पे क्लिक करना है और यहाँ से आपको काइनमास्टर के एसेट स्टोर में जाना है और वहाँ से आपको बहुत सारे एरोज के सैंपल मिल जाएंगे, उन्हें आप सिंपली यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं। हालांकि मेरे फ़ोन में पहले से कोई एरो नहीं है, इसलिए मैं कोई और यहाँ पे स्टिकर लगा के आपको दिखा देता हूँ। मान लीजिए आपको सब्सक्राइब डालना है तो सिंपली यहाँ से मैंने सब्सक्राइब सेलेक्ट किया और इसे आप जहाँ भी फिट करना चाहते हैं वहाँ पे फिट कर सकते हैं। कभी-कभी क्या होता है, स्क्रीन रिकॉर्डिंग वाले किसी भी वीडियो में हमें किसी भी एरिया को रेड पेन से ब्लॉक करना होता है, तो इसके लिए सिंपली आपको जाना है लेयर में और यहाँ पे हैंड राइटिंग का ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो सिंपली आपको हैंड राइटिंग पे क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद मान लीजिए मुझे ये टॉप चार्ट वाले एरिया को हाईलाइट करना है तो ऐसे आप इसे हाईलाइट कर सकते हैं। हाईलाइट करने के बाद बगल में एक थ्री लाइन देखने को मिलेगा, इस पर क्लिक करके आप इन एनिमेशन और आउट एनिमेशन लगा सकते हैं। देखिए इसका मैं ड्रा बाई स्ट्रोक करूंगा तो इसका इन एनिमेशन कैसे देखने को मिलता है।
दोस्तों देख सकते हैं इसका इन एनिमेशन किस तरह से देखने को मिल रहा है। यहाँ से आप इसके टाइमिंग को कम ज़्यादा कर सकते हैं, आप इसे कितना ज़्यादा टाइम तक ड्रैग करना चाहते हैं। इसके बाद आउट एनिमेशन है, अगर आप चाहते हैं कि ऐसे ही ये इरेज भी हो जाए तो देख सकते हैं ये वाला एनिमेशन लगा सकते हैं। तो दोस्तों ये सारी चीज़ें करनी पड़ती है आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग करते टाइम। अब हम बात करेंगे कि अगर आपकी वीडियो पोर्ट्रेट मोड में हो तो वहाँ पे आपको क्या करना चाहिए। तो चलिए सबसे पहले इन दोनों लेयर्स को हम यहाँ से डिलीट कर लेते हैं। दोस्तों अगर आपकी वीडियो पोर्ट्रेट मोड में है तो सबसे पहले तो आपको अपनी गैलरी से अपने पोर्ट्रेट वीडियो को इंसर्ट करना है और इंसर्ट करने के बाद आपको इसे भी जूम करना है और जूम करने के बाद सबसे पहले ऊपर के अनवांटेड पार्ट्स को काट लेना है। काटने के बाद ऐसे ही आपको नीचे वाले अनवांटेड पार्ट्स को काटना है। अनवांटेड पार्ट्स को काटने के बाद आपको अपने वीडियो को थोड़ा सा छोटा कर लेना है और छोटा करने के बाद एक साइड में कहीं रख देना है। साइड में रख लेने के बाद फिर से आपको जाना है लेयर में। लेयर में जाने के बाद मीडिया में जाना है और मीडिया में जाने के बाद आपको अपनी गैलरी से एक पीएनजी मोबाइल का इमेज इंसर्ट करना है। दोस्तों ये जो मोबाइल का पीएनजी इमेज है ये गूगल पे काफ़ी आसानी से मिल जाता है। सिंपली आपको गूगल पे सर्च करना है मोबाइल पीएनजी, तो ऐसे देखने को मिल जाएगा। अब मान लीजिए मुझे ये मोबाइल फ़ोन में अपनी वीडियो को सेट करना है तो सिंपली आप अपने डिस्प्ले पे सबसे पहले इस मोबाइल फ़ोन को सेट करेंगे। तो दोस्तों मैंने अपने डिस्प्ले पे मोबाइल फ़ोन को सेट कर दिया। इसके बाद आपको सिंपली सही वाले बटन पे क्लिक करना है। अब आपकी जो वीडियो है उस वीडियो को उठा के आपको ला के अपने मोबाइल फ़ोन में सेट करना है। ध्यान रहे कि ये जो वीडियो है वो एकदम से आपके मोबाइल फ़ोन में सेट होना चाहिए और कोई भी पार्ट क्रॉप नहीं होना चाहिए और कोई भी पार्ट बाहर नहीं दिखना चाहिए। दोस्तों देख सकते हैं मैंने पूरी तरह से यहाँ पे अपने मोबाइल फ़ोन में इस वीडियो को फिट कर दिया है। फिट करने के बाद आपको सही वाले बटन पे क्लिक करना है और ये जो मोबाइल वाला लेयर है इस पर क्लिक करने के बाद ऊपर थ्री डॉट पे जाना है और यहाँ से ब्रिंग टू फ्रंट कर देंगे, जिसके बाद आपका जो वीडियो वाला पार्ट है वो नीचे चला जाएगा और आपका जो फ्रेम है वो ऊपर आ जाएगा। तो दोस्तों चलिए इसको थोड़ा सा हम प्ले करके देखते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं किस तरह का लुक यहाँ पे देखने को मिल रहा है। काफ़ी बेहतरीन लुक यहाँ पे देखने को मिल रहा है। अब इसमें आपको अगर कोई एरो डालना है, कोई हैंडराइटिंग डालना है तो आप सिंपली डाल सकते हैं। चैनल का लोगो डालना है तो वो डाल सकते हैं। इसके बाद आपको सिंपली यहाँ से एक्सपोर्ट कर देना है। तो दोस्तों आशा करते हैं आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी पसंद आई होगी। वीडियो पसंद है तो लाइक करो, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करो और साथ ही साथ वीडियो से रिलेटेड अगर आपकी कोई क्वेरीज है तो वो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं या फिर इंस्टाग्राम का लिंक नीचे दिया हुआ है जहाँ से आप हमें डीएम भी कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।